वाही गुर्ची का खालसा वाही गुर्ची की फते पंजाबी औरे बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोतियानूं मेरे मनेंदर कॉर्वलों प्यार परी सच्छ्रिय का किताब डाक्टर अम्बेट कर सिख क्यों ना बांड सके दोशी कौन पाग दूज्जा पन्ना नंबर उनती उने तद अपनी उच्ची अवाज विच उनानू खबरदार कीता कि ओहो हिंदुईजम नालों अपने सबांद तोड़ जैन अते होंसला देन वाले दूसरे तरम विच आतम सन्मान दी पाल करन प्रंतू उना चितावनी दती के नवे तरमदी चोन करन विच बड़े सावदान होन अते देखन की उनानू सरख्यत रखन ले ब्रापरदा वर्ताओ सन्मान स्थान अते मौक्यां दी ग्रंटी दती गई है डाक्टर अम्बेटकर ने अपने निजी फैसले दा हवाला दंदेया इस मामलेच किहा कि बदकिस्मती ओहो एक हिंदू अच्छूत पैदा होया उस तो बचना उदे वास तो बाहर सी प्रंटू उन्हें अलान किता कि जलील करेंगा शर्ता अते कमीनगी अदीन रैन तो ना करना एहे उस देवास वच्छ से मैं सौंखाके तो हन विश्वाश दवाऊंदा हां कि मैं के हिंदू वज्जो मरांगा नहीं ओहो गर्जया अखीर विच उसने अपने लोका नू काला राम मंदर सत्याग्रह रोक करनू केहा कि जालम हिंदूआं दे खिलाफ अजेहे बे फाइदा विखावे ते संगर्ष पिशले पांजी साल तो ओहो बेडी च मला दे बैठन वास ते आड़े फटे लई कोशिशा कर चुके सन अते स्वर्ण जाता ने ना पश्चाता आप वाले दिल दिखाए ओहो इस तरीके द्वारा अपने आप वर्तों विहार पविख विच बारी संसार नू अपने फैसले दे होन तक कोई शक नहीं छटन गे अते हिंदू के रे तो बाहर एक वखरी कम्यूटी नू तराश के अपने पविख विच आजाद नागरिकां दे योग होन। उमीद नाल चला चुके सन बंद कर दें। डाक्टर अंबेटकर दा नासिक विच पाशन मिती 15-16 अक्तूबर 1905 नू जटा। डाक्टर पीम्राव मेटकर दे हिंदू तरम नू त्यागण अते किसे दूजे तरम नू अपना लैन दे अलान दा संसार पदर ते वड़ा पचार हुया। असेहनशील हिंदू समाज ते एहे तुफान वज्जों लानत पाउन वांग सी। इने हिंदूआनू एहे गोली दी गर्ज अते एक तोप दे गोले दी नीली लाट वांग दती सी। इसने हिंदूआन दे केरे दी पर्त दे वातावरन विच कोहराम मचा दता। उथे बहुत वड़ा रळया मिलया इना गुरुपा द्वारा प्रतीकर्म जाहर किता गया जेडा हेट लिखे अनुसार सी। एडिटर बे किर्क ते इंसानित दे दुश्मन कटड हिंदू दबिया कुचलिया जातां दे इस फैसले दुआरा स्थल हरकत रहत हो गए सां। उथे अपनी सोच शक्ती अते विजन नजरिये तों बुडे पे नाल कमजोर ते पतन हो चुके आँ वांग जिवे उथे पैदा हो चुके सां। गवा चुके सां। गैर ब्रह्मन अगियानिया ने सोचिया कि तार्मक मामलिया दे फैसले दा सबंद ब्रह्मना दासी। कटड़ हिंदुआ ने योला दे फैसले ते खुशी मनाई सुखदा साल या ते नासिक दे कटड़ हिंदू पिछले पज साल तों मंदर परवेश सत्या ग्रह द्वारा परशान कीते गई सन। दबिया कुछलिया जातां दे हिंदूआ दे के रेविचों बाहर जान दे फैसले ते खुशी नाड हाद टप रहे सन। उनना ने अचूतां दे ताजा एलान दी रोशनी विच नासिक राथ दे जलूस दे बंदिश हटाउन ले कुलेक्टर नो बेंद कीती। अचूतां दे फैसले ते रोशन होया आते राजनी तक मान सिकता वाली राय ते देश विच दुख पर गड़ किता। इक सिंधी हिंदू ने डाक्टर अंबेटकर नो खून नाल एक पत्तर जे उसने हिंदू वाद नो त्याग्या मार देन दी तम की नाल लिख्या सी। गांधी दा डाक्टर अंबेटकर दे योला पाशन ते प्रतिकर्म वार दा अक्तूबर 15, 1905 डाक्टर अंबेटकर दे पाशन बारे गांधी जी ने एसोसियेट प्रेस दे प्रतिनदा नो इंटर्व्यू द्वारा केहा पाशन सुचित कारदा है डाक्टर अंबेटकर ना विश्वाश योग नजर आउंदा है। अते कांफरेंस विच हिंदू वाद तो पूरी तरह तोड विशोडा करन अते किसे तरम जेड़ा ब्राबरी दी गरंटी देवेगा दी प्रवानगी दे मते प्रवान कार चुके हान। जद देश नुकटनावादे बावजूद कोई वाख कारके देखदा है छूत पन एदे आखरी पैरोते हैं। मैं सामझ साकदा हाँ डाक्टर अंबेटकर वर्गी उची आत्मा अते उच विद्या प्रापत आदमी कविथा एक पिंड़दा ना अते दुझे पिंड़दा विच अत्या चारा वर्गियां गल्तियां तों गुस्से विच है। प्रन्तु तरम कर जा टाइम पीस वांग नहीं है जेडा इच्छा ते बदली किता जासके। एहे किसे दे शरीव नालों अपने निजतों जादा अनिखडवा है। तरम एक सबंद है कि जाद एक तों एक दे पैदा कर्ण वाले शरीव दा नास हुंदा है ते एहे तरम मरं तों बाद वीबनाई रखना हुदा है। जेकर डाक्टरम बेट कर दा रब विच कोई विश्वाश है मैं असनों बेंती करांगा अपने गुसे नों शांत करन ते अपनी स्थती दा दुआरा नेरीखन कर दियां पिता पुर्खी तरम दे एदे गुणा दी पडचोल करन न कि एदे ना वफादार अनुवाईयां दियां कमजोरियां राही। द विविदा वरिटा थर्ड नवेंबर 1935 डाक्टर बाबा साहिब अमबेट कर राइटिंग एंड स्पीच वॉल्यूम स्थारां पार्ट थर्ड पेज नंबर 97 अखीर ते मैं उस दुआरा तरम बदली न सैम थां अते जिना मता पास किता उदेश दीप पूर्ती नहीं करांगा। जेड़े ओहो जहरा ग्यानी लखां रविदासिये अपने दिलां मेंच राख दे हन ते ओहो उसनू नहीं सुनंगे जद ओहो अपने पिता पुर्खी विश्वाश दा त्यात कार चुके हन। खास तौर ते जद एहे याद किता जानदा है कि उना दियां जंदगियां इच्छाई जां बुराई लई ओहो जात दे हिंदूआ दे नाल अंदरों जुड़े होई चमक दे हन। गांधी जी पब्लिश्ट हिज आर्टिकल्स इन कनेक्शन विद दे कन्वर्जन इश्यू सी अपैंडिक्स वन गांधी दे विचारां ते डाक्टर अंबेड कर जीदा प्रतिकर्म बॉंबे अक्टूबर 15, 1935 केडे तरम नाल असी सबंद रखांगे फैसला नहीं किता गया, केडे रा अते साधन असी अपनावांगे असी सोचया नहीं है, प्रन्तू असी एक चीज दा फैसला का चुके हां तेक बंदी सोच विचारतों बाद पूरे परोसे नाल की हिंदू तरम साडली चंगा नहीं ह डाक्टरम बेटकर नू जद एसोसियेटेड प्रेस दे प्रतिनिदा दुआरा ओदे नासिक पाशन ते गांधी जी दी टिपनी दखाई गए, ना बराबरी उने किहा, एदा इहे ही अदार है, अते एदी विद्या निती अजे ही है कि दब्बियां कुछलियां जातां अप आई वरताओ दे वरुद, जेहा की गुसेदा मामला है कि मैं एहे नराजगी विचे कर चुका है, एहे डुगाई ना सोचिया समझया फैसला है, मैं गांधी जी ना सहमत हां कि तरम जुरूरी है, प्रंतु मैं सहमत नहीं हां कि आदमी नो अपने पिता पुर्खेंदा तरम जुरूर रखना चाहिदा है, जेहो देखदा है कि उस तरम दियां पावनावा ना पसांद तरम दी किसम दियां हां, ओधियां लोडा, ओधे आपने चाल चलन दे कानूनी असूल लई एक मापदन हां, अते उस दे आपने अच्छे होन, अते अग्गे वधन लई उच्छा दे सौमे वजुहां, जाद पुछिया, उन्हें आपने आप तरम बदली करन दी प्रापते लिए तजवीज रखिया थे, डाक्टर अंबेड करनी केहा कि इहें अपने तौर ते जां वड़ी पदर ते कारवाई होवेगी, मैं अपने तरम बदली दा मान बना चुका हां। The Bombay Chronicle, dated 16th October 1935 पुछियां जाता नू आपनी कारवाई दी ली तै करन दी आग्या दे। कविथा दी कटना एक वखरी किसम दी प्रतिनदता नहीं कार दी, प्रंतु एहें हिंदुआं दे पिता पुर्खी तरम प्रबांध दे, उसे आदार विच पाई जांदी है। The Bombay Chronicle, dated 16th October 1935 Dr. Baba Sahib Ambedkar, Writing and Speeches, Volume 17, Part 3, Page 98-99 Source Material Source Material on Dr. Baba Sahib Ambedkar and the Movement of Untouchable, Volume 1, Page 134-155 हरीजना दे लीडर Dr. Ambedkar दे रखे होई प्रस्तावतों पिछे हट दे तरम बदली इलाज नहीं हिंदु जात दे नाल, हरीजना दी जंदगी लपेटी होई है महात्मा दे Dr. Ambedkar नों अपील तरम अपनी इच्छा नाल बदल ले आ जान वाड़ा एक टाइम पीस नहीं है महात्मा गांधी, वार्दा, अक्तूबर 15, 1935 Associated Press दे प्रतिनिदा द्वारा Dr. Ambedkar दे पाशन बारे इंटर्व्यूच गांधी जी ने किहा पाशन दे गुण दास दे हन की Dr. Ambedkar ना प्रोसे मंद नजर आउंदा है कि दावी होवे जे कर ओहो अजे ही इक स्पीच कार चुका है मैं दोमें तरह इजद कारदा हां कि बदकिस्मत कटनामा खास तौरते जद कोई तियान कारदा है आम तौरते निखडियां हुयां कटनामा दे बावजूद अच्छूत पन एदे आपने अखीत ले पड़ा आते है The Bombay Chronicles dated 16th October 1935 तरम सदा रहन वाला है महात्मा गांदी मैं एक उच्च आत्मा दे व्यक्ति अते उच्ची विद्या प्राप्त डाक्टर अंबेटकर वरगे इंसान दा जिमें कविथा अते दूसरे पिंडा वेच कीते गए जेहे अत्या चारां दा गुसा सम्झ सागदा हूँ प्रंतु तरम एक मकान जा कडीवांग नहीं है जेडी मर्जी नाल बदली जासके एहे एक व्यक्ति दे स्रीर नालो मनुख दे अपने आप दा बहुता अनिखडवा हिस्सा है तरम बन के रखनवाली एक जंजीर है जो एक इंसान नूँ उस दे सरजक नाल बन दा है जदो तक देदा विनाश नहीं हो जानदा उसे तरह इसनू मौत तों बाद ब्राब रखना देदा है जेकर डाक्टर नं बेटकर नू रब विच कोई विश्वाश है मैं उसनू अपना गुसा काट करन ली बेंती करांगा अते हो अपनी स्थिती दी दुआरा पडचोल करे अते अपने पिता पुर्खी तरम ते एदे गुणा दी जांच करे ना की एदे हिंदुवादी गैर अग्याकार चेलिया नहीं पन्ना एक सो पैंती ऐसी वॉंट लिसन अच्छूत त्यान नहीं देनगे महात्मा गांधी अखीर ते मैं उस दुआरा तरम बदली करन ना सैम थां अते ओहो मते जो पास होई कारजदी पूर्थी नहीं कर दे जेडे उना लखा अनपड अप वित्तर अच्छूता ने दल विच रखे हन उनू नहीं सरंगे अते जाद ओहो पिता पुर्खी तरम नू तलांजली दे चुके हन विशेश तो और ते जाद एहे याद किता जानदा है कि उना दिया जंदगियां उना हिंदुआं दी अपना मन अपना तरम बदन लई बना लिया डाक्टर अंबेटकर मेड़ अप माइंड तु चेंज माय रिलेजन बॉंबे अक्टूबर 15, 1935 केडे तरम नाल असी सबंद रखांगे अजे फैसला नहीं किता गया केडे रा अते साधन असी अपना मागे असी सोच नहीं चुके हां प्रन्तू असी एक चीज दा फैसला कर चुके हां कि बन्दी सोच विचारतो बाद डुंगे पर उसे नाल की हिंदू तरम साड़िली अच्छा नहीं है डाक्टर अंबेटकर ने अलांग कीता जद उने नासिक वाले पाशन खिलास एसोसियेटेड प्रेस दे प्रती निद्धा ने गांधी जीदी टिपनी दखाई ना बराबरी उने केहा एदा ओही अदार है अते इस दे नैतिक नियम की दबिया कुछलिया जाता पूरी मरदान की प्रापत नहीं कर सकती है किसे नूँ सोचन देओ, मैं एहे तैश विच आके जां एक गुसे परे बाहर आये दपियां कुछलियां जाता नाल कविथा, पिंड जा कोई दोसरे थां, एक मसले दे वज्जों विहार कार चुके हां, देवरुद नहीं कार चुका हां। जे करो हो पावदा है कि तरम उस दे अपने चलन दे तौर दे नापसंद तरम दी पावना दे तरम दी ओदे अपने चलन दे माप डंड दे असूला ले उसनों जरूरत है, आते उस दे अग्गे वदन दे चंगियां हों देयां सा परंदा एक सरोथ है। डाक्टर अंबेटकर जे करो हो महसूस कारदे हन एहे चंगा नहीं है, उहो मेरे पिछे उदारन नहीं बननगे। मेरी अपनी सला है कि गांधी जिन्नों दबियां कुछ नियां जाता नूं आपने कामदा रा लेंड देना चाहिदा है। कविथा एक अनिखडवी कटना पेश नहीं कर दी है, प्रंतु इहे हिंदू तरम दे पिता पुर्खी तरम ते उस दे प्रबंद दी बुनियाद विच्चों है। डाक्टर अंबेटकर, The Bombay Chronicle, dated 16 October 1935, Source Material, Volume 1, page 134 महार विरोधी, The महार ओपनेंट्स बहते महारां दर्मियान अते डाक्टर अंबेटकर दे नेड़े दे साथी उत्थे कुछ दूसरे सन जिना तरम बदली दा विरोध किता। डाक्टर पी जी सुलंकी विदान कार्णी सबा, Legislative Council दा मेंबर उना विच्चों 21, उसने तरम बदली दी अलोचना कारदियां का बियान जारी किता। डाक्टर अंबेटकर दिया लाइना ते पैन तो मैं ना कारदा हां। कटड हिंदूआं दोआरा उस दे लोकां ते उसनों धते गए वरताओ उपर डाक्टर अंबेटकर दी बेचैनी मैं भी महसूस कारदा हां। डाक्टर सुलंकी ने किहा, दास साल पहला मैं वी उसे हालत विच सी जदो मैं जल्द बादीच सर्फ देखन लई क्रिश्चियानिटी अपनों दा कदम पुट्टेया कि हिंदूआं विच जेडे फर्क असलों मजूद सान। क्रिश्चियन कम्यूनिटी दे लोकां दे जंदगी विच अपने नाड लै आई सान। टाइम्ज ओफ इंडिया 21.10.1950 कुझ समय बाद मैं अपने तरमच वापस आगयां ते मेरे लोक अते मैं तदतो निश्चित तसली अते दलतो मेरी खुशी कानून कार्णी सबाविच मेरी योगता मेरे लोक का दी चंगी सेवा ते दूसरे रहां अते उना दी पलाई ले कुझ कार्दिया हैं। दज स्पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर्थ पन्ना एक्सो कार्ट एक्सो बाट अपेंडिक्स फिफ्थ डाक्टर बाबा साहिब बी आर अंबेटकर जी द्वारा शुरू किती गई तरमबदली लहर्दे खिलाफ मिस्टर गनेश अक्का जी गवई मेंबर कानून कार्णी स सबादा ब्यान सेंट्रल प्रोविंसेज एन बेरर कन्वर्जन फोर कन्विक्शन फोर कन्वीनियंस तरम बदली लही दोश डाक्टर अंबेटकर अखीर अपने तरम नू बदलन्दा फैसला लह चुके सान तुहान नू सोचना नहीं चाहिदा है कि इहे अलान दबियां कु अधितम की अजे शायद साबत करनी है अते एहे अजेहा होननों है उत्थे साथे लही कारणां डाक्टर अंबेटकर कुछ पांज जान छे साल पईला राजनीती विच दाखर होया उसने इना पांज छे साला विच अपने विचार अते कारवाई दी लाएन कई वार बदली ह अबेटकर जो लगपग ओही विचार पेश कर चुका सी जिमें कांग्रस दुआरा साइमन कमिशन सामने रखे गए सांग नागपुर डिप्रेस्ट क्लासेस फेडरेशन दी होई कांफरेंस दे पगानवच जो अपने विचार बदले अते सांजी चोन दी मांग की थी अबेटकर ने राउंड टेबल कॉन्फरेंस लई न्यूपती बाद फिर अपने विचार बदल लई अते मुस्लमाना नाढ हाथ मिलों देयां दबियां कुछलियां जातां लई वक्रे चोन खेतरां दी मांग की थी डाक्टरम बेटकर जिसने अमरावती दे मंदर विच महारा दे दाखले लई अते काला राम मंदर नासिक विच दाखले लई जोर दता कटड सनातनियां नू मुआफ कार दियां हुन इसाईयां दे चर्चा अते मोलवियां दे मकबरयां वाल दौड रहे हन अते एहे तरम बदली पूरे प्रोसे लई नहीं प्रंतु कुछ निजी सहूलता लई है मानलो उते अच्छूत पन अते ना ब्राबरी हिंदू समाज विच है प्रंतु उसे समय इहे इनकार नहीं किता जा सकदा कि मन्ने परमने लीडर जिवे महात्मा गांधी अच्छूत पन देखात में लई कोल का रहे हन अते ना ब्राबरी ते उना दियां कोशशान लाबदा एक साबत हो रही है हां जेकर डाक्टर अंबेटकर नू इना काटानू तेजी नाल हटाउन बारे इन्नी दल्चसपी है उस चाहिदा है कि इना लेडरा लई कोई जादू मई छड़ी प्रापत करने डाक्टर अंबेटकर नूवी जरूर जानना चाहिदा है उस दे ठीक पै और नाल वेख दे हैं उना लेग जो नहीं जान दे कि किस तरह अच्छूता विच्छों अपने आप ना ब्रापरी अच्छूत पन हटोना है तरम बदली दी इस अधारते वकालत करनी के हिंदुईजम ना ब्रापरी तो नुकसान उठा रहा है एहे जाईज ठहरोन योग न नाल दी नाल उस तरम दियां रवायता आते असूला दी प्रवानगी दी मंग भी करदा है ओहो जो अपना तरम बदली करदे हन उना दा खुले तोर ते इना चीजां विच विश्वाश परगट करना जुरूरी है डाक्टर अंबेटकर जिवें किवें अजेहा नहीं सोच जेकर अच्छूत पन जादू दी छडी नाल हिंदू इजम चों हटाया जा सकदा है आते बरापरी स्थापत किती जा सकदी है डाक्टर अंबेटकर अज वी एह नजर आउंदा है वेदा शाष्टरा पुराना देवतियां आते हिंदू तरम दियां देवियां विच वी वि चुक होवेगा नहीं ता लाय ला इला मोहमद उल रशूल अला दा पाठ पडाना जा इना दीन तरमादे विच्चो इक तरम लेई अपनी वफादारी दा अलान कारदेयां सोटी नाल मारंदी उह सोचदा रहा है कि परमातमा दे पवित्तर तिन रूप इक पिता दुज्ज पुत्तर अते तिज्जा पवित्तर माननों तके नाल अलान कारदेवें इह साफ दर सौधा है कि उह तरम अते परमातमाच कोई विश्वाश नहीं राख़दा फिर इह सिर्फ ब्राबरी प्रापत करन लई है कि उह एक तरम तों दुज्जे नू बदली करन दी सोच रहा है उस दी तरम बदली दा अर्थ हुएगा एक समाज जान लोका नो एक तरम तों दुज्जे नू बदलना सच्चाई एह है कि एह मानता ते मानस अन मान प्रापत करन खातर सर्फ है कि उह अपना तरम बदलना चौदा है पर विश्वाश दी खातर नहीं इस कारण करके डाक्टर अमबेटकर नो मौल भी अपने तरम विश्वाश परवान नहीं करेगा क्योंकि उह सर्फ निजी लाब दी खातर एक बदल लाब रहा है तरम बदली दे पाख नो इक पासे राख देयां जेकर असी सर्फ बराबरी अते अच्छूदपन बारे सोच देहां असी देखांगे कि सर्फ इसाई तरम ते इसलाम इक जां दुजे रूप्च इना नुक्षा तों दुख पा रहा है सब डाक्टर अंबेटकर इसनो साफ का चुके हन की इसाईयां विच्वी जात पात है मुसल्मान पानी जां पोजन महार जाती दे बंदे द्वारा छोया होया परवान नहीं कार दे डाक्टर अंबेटकर नो जुरूर एहे तत जान दे होना चाहिदा है जेकर डाक्टर अंबेटकर दे महार जाती विच्वी जा चेले इसलाम तारन कार दे हन महार और ता जो आजादी दा अनन्द माणिया हन परदे दे पिंजरे जे कैद होन गिया ते परदे वालन बीबियां बांड जान गिया की इस दा अर्थ आजादी जा आजादी दा नुकसान होएगा एहे सिर्फ डाक्टर अम्बेट कर ही दा साख दे हां जे कर महार सिर्फ इसाई तर्म जा इसलाम तारन कार दे हां उना दिया चुगिया चौपणिया दी होंद बंद होंवाली नहीं होएगी ना दूसरे आपर निर्बरता आते गरीबी दा अन्थ होगीगा इसाईत जा इसलाम अपनाओं देया बाद च एक अच्छूत महार असानी नाल पबलिक लई सांजे खूँ हां आते तलामातों पानी कर सकता है प्रंतू जादसों सांजे खूँ मजूद नहीं सन हर थांते सर्फ कुछ लोग इस सहूलतों लाब उठा साकते सन इकदा तरम मामूली लाब दी खातर बदलना सर्फ पहाड अंदरों एक छोटी पतली चूही लबन बराबर होगेगा हिंदुईजम दिया नजरां विच एह साच है कि हिंदु महार पके तौरते कटिया हो सामने आउदा है अतेक इसाई महार जाएक मुसलिम महार दे मकाबले ज्यादा करनत है प्रंतू एह हालत ज्यादा लम्मा समा रहेगी नहीं पादरिया दिया कोशिशा सदका सैंकडे महार दे मांगज क्रिश्चियन दे मुसलिम बन चुके हां डक्टरां बेटकर इसलाम तारं करना चौह दे हां प्रंतू ओह नवे मुसलिम रुतबे विच कटिया दे नीवे होंगे एहे ताथ मांचे जरूर पैदा होना चाहिदा है तरम बदलना उस दा फैसला साबत करन नू जानदा है कि डक्टरां बेटकर जो दूर दी सोचनी दियां काटा हां ओहो उस दे अपने कद काट जा आदर मान अते इक दुआरा तरम बदली शुरू कार देयां ओदे योग नहीं होवेगा अचूता नू संसार लाबतों वांजेयां रख्या गया होवेगा जेकर ओहो अचूत पन नू हटोन दियां कोश्चा करनगे ताद ही हिंदू पार्त विच्च रहिंदियां होयां उना दा उठना जाइज होवेगा पन्ना 312 लेखक पगवान दास एड्वोकेट एंडी दस पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर्थ अंगरेजी तों पंजाबी अनुवाद लेखक अपैंडिक्स वान डाक्टर अंबेटकर जी द्वारा तरंबगली दे अलान दे गांधी जीदा साहित तक लेख हरेजन, रसाला, मित्ती, 26 अक्तूबर 1905 विच इस दे आखरी पैरां ते टाइटल अधी इन छपे एक आर्टिकल ज बापु ने राइदती डाक्टर अंबेटकर वरगा असूला दा पक्का सबंध त्याग साकदा है प्रन्तू हरीजना दिया सुरख्यावा नू कमजोर कारदा है असी ताथ दे इक मामले वज्जों जान दे हां कि गैर हिंदू हरीजना कोई गाल नहीं कि ना महान उहो हो साकदे हां हिंदू हरीजना दी मदद करन दी योग नहीं है असल विच उहो अजे अपने तारन कीते विश्वाशा तरम विच एक वखरी जमाध है इंडियन किसम दे अच्छूत पन दी पारत दे लोकां दे अजे ही पकड़ है डाक्टरम बेटकर नू सुधार कांदा दल तोड़ के निराश ना करन देओ उसनू इस दे वास्ते वड़िया कोशिशा ले जोश दुआन देओ उसे वेले ले एह साच है कि अच्छूत पन दे खिलाफ बहुत सारे वरकर काम में वड़ी गिंटी चबाद चुके हन उत्थे कोई शक नहीं हो सकती कि सदिया दे पक पात तो अगे लंग जान ले गिंटी अजे बहुत कट है कदे वी एक लहर नाल जड़ी आपसी सबंध प्रापत कर अच्छूत पन दे खिलाफ महिम प्रापत कर चुकी है जिस विच हलकी जही जददी कटना संसार व्याप्ती तयान खिच साकदी है अच्छूत पन नहीं खिच साकदा प्रांतु एहे आखरी साहां on its last legs दे है पर मनुकता एरे नाल नहीं चाल सकेगी रेफरेंस डाक्र बाबा साहिद अंबेटकर मिस्टर शिवतारकर ने गांधी दी अलोचना कीती मिस्टर शिवतारकर ने प्रेल चौंक बंबे होई मीटिंग दी प्रदांगी कीती उन्हें अपने प्रदांगी पाशन विच किया आज तक साधे नाल पशुआ नाडों वी पैड़ा वरताओ किता गया है साधे पास हिंदुईजम ते मान करन दा कारण नहीं है जग समा पक चुका है सानू जरूर कोई दूसरा तरम अपना लेना चाहिदा है जेड़ा चंगे वरताओ दी जामनी देवेगा दूसरे बुलारे जिसने पिछा कर दिया मास्टर पगारे दिवाकर गांधी जी दुआरा अचूता नों चुठे वादे दे चुठिया इच्छामा बनन ले अलोचना किती गांधी जी दा अंदाज्या की अचूत पन एदे आखरी पैरा ते सी सिरफ चूत है टाइम्स आफ इंडिया अठाई दास उनिसो पैंती पेज एक्सो काट एक्सो बाट दज स्पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर्थ करवीर मठ दे शंक्राचारिया दा मता अचूता दी समाजिक आजादी ले शंक्राचारिया ने इजलास विच एक मता पेश किता हिंडू महासबा बिना लिहाज उना दी खास जात जा नसल दे सारेया नू जन तक सहूलता आते संस्थामा जिहा की स्कूल हू तला काट आते तुझिया थामा दी पानी दी लोड़ पूर्ती, कोटला, सडका, पारका, तरम सलामा आते पूजा दिया जन तक थामा दे, शम्शान काटना दे अपने पिछले मते दी सारे हिंदूआ नू इकको जही बराबर दी पौँच अपनों दी दुबारा पुष्टी कार दी है एहे अग्गे सिफारिश कारदी है कि हिंदू समाज विच्चों सारे पेद पावा, जनम जान जात दे अदारत, जनता दे केरे विच्च मौजूदा समय अंदर सार्थक नहीं हन, नू खतम करन हवाला, एन्वल रुजिस्टर उनिसो पैंती, वॉल्यूम दुज्जा, पेज 307, दज स्पोक अंबेटकर, वॉल्यूम फोर्थ, पेज 155 योला कान्फरेंस, अक्तूबर उनिसो पैंती तों बाद, डाक्टर सोलंकी बारे विशेश डाक्टर अंबेटकर द्वारा बाद विच डाक्टर सोलंकी नू पूरी तरह काईल कार ले गया सी, प्रन्तू डाक्टर सोलंकी तरम परवर्तन दे योला हल्फ नामे तों छेती बाद, ओहो अपने लए होए पैंतरे तों पिछे हट गया अपने पहले ब्यान तों तेन महिने बाद जारी कीते एक ब्यान विच उने किहा डाक्टर अंबेटकर दा पैंतरा सही है पगवान दास दस पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर्थ पन्ना एकसो बार अच्छूतां दा दुश्मन आचारियां जे बी कृपलानी महादेव डिसाई अते डाक्टर रिजिंदर परसाथ अचारियां जे बी कृपलानी एक मशहूर हिंदू लीडर अते गांधी जी दा पक्का चेला जो कांग्रस दा जनरल्स कतर सिंदतों सी इसने अच्छूतां दियां मुश्कलात ते अग्यांता नाल तो खगीता अखबारां दे पत्तरकारा द्वारा कुछे गए प्रशना दे उत्तर विच उसने किहा अच्छूत पन हटाउन दे मामलेज की तुसी सोच दे हों जद साड़े हाथ विच ताकत है असी उना दा लंबे समेतों इनकार कीता होया जनम सिद अधिकार अच्छूतां नो उना दे मंगन ते देन लई कटडवादियां नो सलामा कर दे जावांगे नहीं असी ऐसा कानून पास करांगे कि अच्छूत पन माडरन टर्की वाले परदे दी तरह जावेगा असी ताकत अजादी दी उड़ी कार रही हां पूरा प्रोग्राम सिरफ पुट इंटू इफेक्ट अमल चली ओना है जदो असी ताकत दे पंगूडे ते कबजा कार लिया अच्छूत पन ते पाबंदी जरूर होनी चाहिदी है इस तरह ज्यानी अचारिया किरपलानी दे अनुसार अच्छूत पन सिरफ ताकत अजादी प्रापत करन्तों बाद ही हटाया जा साकदा है दूसरे हिंदू लीडर महादेव द्यसाई ने किहा तरम बदली कोई गालन नहीं सी डाक्टर रजिंदर प्रसाद ने डाक्टर अमबेटकर दे अग्गे वदन दी निखेदी किती अते आपने एक पाशन विच वड़ी पदर ते तरम बदली दी अलोचना किती हिंदू आँ दे के रेतो वक्रा पाण कोई इच्छाई कर्णवाळा नहीं अच्छूता ले तरम बदली दे खिलाफ महसबा दे सालाना शैशन विच उनाने आम तौर ते जिवें कश्मीर ते रामपूर मलेर कोटला पुपाल हैदराबाद बादशाही राज्या ते मुसलिम पारी परदेशां विच मुसल्माना दौरा हिंदू आते जुल्मां हिंदू आरतां दे हिंदू महसबा दा स्तार्मा शैशन पूना विच मीती उनी दास उनी सो पैंती न होया यॉला कांफरेंस मीती बारा तेरा क्तूबर उनी सो पैंती दे विच डाक्टरम बेटकर दे अलान नामे तों 15 दिना बाद कबीर दे शंक्राचारिया ने हवाला दंदिया डाक्टरम अबेटकर वलों हिंदूइजम दे त्यार करन दी तम की नुगाव ना देख्या आज असीक वड़ी कमीनगी दे छाए हेट मिल रहे हां मिस्टर एंसी कैलकर एक ब्राह्मन लीडर MLA ते मराठा अते केसरी चेर्मेन रोसेप्शन कमेटी ने मुसल्माना दे हत्थों हिंदूआ उपर पहला दी तरह जल्म शुरू हन। साथ तो वड़े पारी हिंदू परदेश दा हवाला दंदेयां उने किहा इकठे परदेशा हुन उत्तर परदेश विच हिंदूआ दी 85 परतीशत अबादी एक मुसल्मान मुख मंत्री दे नाल दुजे दो मुसलिम मंत्रियां ते एक इसाई मंत्री द्वारा तमकी दिती ज जा रहे हैं दस स्पोक अम्बेटकर वॉल्यूम फोर्थ पन्ना दोसो दो डिप्रेस्ट क्लासेज सपोर्ट टू डॉक्टर अम्बेटकर्स न्यू मूव दबियां कुछलियां जाता हैं डॉक्टर अम्बेटकर दे नवे प्रस्तावदा स्मर्थन कातियां हन बंबे शेहर S.B. 2 नवंबर साल 1905 दबियां कुछलियां जाता हैं दे नगाउं बंबई दे वसनीका एक पब्लिक मीटिंग नगाउं विच मीती 2 नवंबर 1905 नू डॉक्टर अम्बेटकर दे तरम बदली कर्म दबियां कुछलियां जाता हैं दे किसे दूसरे तरम लई जिवें यौला कांफरेंस द्वारा पास कीते मते नासिक मंदर परवेश सत्यागरा दे नमे प्रस्ताव दे समर्थन्च कीती की लगपग एक हजार आगमी शामल होये समाजिक बराबरी लीग दे डी वी नाइक ने प्रदानगी किती बॉंबे सीक्रेट अब्स्क्रेक्ट डेट 9 नॉवंबर 1905 हवाला सोर्स मेटीरियल वोल्यूम 1 पेज 114 न्यू सेक्ट फोर हरिजन्स नासिक डेपरटेशन कैरीज शंकाराचार्याज मैसेज तू अंबेटकर अचूता लई नवासर का नासिक दा वफद शंकाचारिया दा सुनिहां डाक्टर अंबेटकर नू ल्याके दुन्दा है शंकारचारिया दे अशीरवादनाल हिंदू लीडरांदा नासिक कांफरेंस दुआरा न्युक्त किता होया वफद बंबे तू अज डाक्टर अंबेटकर नू मिलन शंकारचारिया दुआरा त्यार किते गे सुजा ओदे अग्गे रखली रवाना होया कि उस दे दुआरा एक नमा तारमेक पंथ कायम करनली पिठ पूर्दिया अचूता नू सिख्या देनी चाहिदी है दे बंबे क्रॉनिकल डेटेड 11 नुवेंबर 1935 सोर्स मटीरियल वॉल्यूम वान बच खानना हरकतां डाक्टर अंबेटकर पेज नमबर 106 बटा 109 बेसैन मिन्सपैलिटी दुआरा सवागती पाशन दा जवाब दन्दियां डाक्टर पी इम्राव अंबेटकर ने गांदी जी अते मिस्टर वल्प पाई पटेल खिलाफ अच्छूतपन विरोधी कामपरती उननुग गंदियां हरकतां बारी कुझ किया उसने इसलादती उदारन लई के गांदी जी कविथा पेंड़ियां कटनामा विचली इक पड़ताल करन ली फेल हुए क्योंकि पेंड गांदी जी अते मिस्टर वल्प पाई उननुग छड़ देना जुरूरी समझ चुका है सरफ क्योंकि अचूतपन दे मुफाद शामल है एक सचाईदा मसला है गांदी जी अते गुजरात कांगरस कमेटी दोवा ने कविथा कटनामा दी जुरूरी पड़ताल किती अते पातदा मन्न योग सुदार हो चुका है डाक्टर अंबेटकर जुरूरी महसूस करनगे की अटाल पड़काओ वाग शक्तियां दे जतन अचूतां दे मुफादली मुश्कल नाल चंगे राधी सेवा करना है दे बॉंबे क्रोनिकल डेटेड 12 नवेंबर 1935 सोर्स मटीरियल वॉल्यूम वान राव बहादर M.C. राजा मदरास दे 12 नवेंबर 1935 दे पाशन विचों सरकार्नू में कहांगा कि मेरे तों इह प्रोसा लए कि साड़े वदिया मुफाद मंग कर देहन कि सानू हिंदू समाज नालों वक्रे नहीं किता जाना चाहिदा है पर रेजर्वेश चन्दे अधा आरते विदा अंसभा विच बंग दी प्रति नद्धा होनी चाहिदी है वॉल्यूम फोर्थ पन्ना एक ससंताली दज स्पोक अंबेटकर मोती राम असिस्टेंट सेक्टरेटरी हरिजन कमेटी कराची पाकिस्तान उत्ते दूजे तुछ आदमी सन जो अपने मालकाम वाल अपनी वफादारी अते पकती दा इजहार करनली बोले उना चो मामूली जानेया जान्दा एक आदमी जो पहला सुनेया नहीं सी परन्तु उस दे ब्यान नू निस्बतन वड़ी पबलिसिटरी रोजानना अखबारां विच दती गई सी उस दा नाम मोती राम उपरोक्त कमेटी क्राची हुन पाकिस्तान दा असिस्टेंट सेक्रेटरी सी मोती राम ने आपने बहुत जोरदार ब्यान विच एह किहा डाक्टरन बेटकर दी एह चाल मैंनू इक दी जिमें हार दे वज्जों टकर मारना है जेकर उहो मेरे सतकार दी तब दीली दा कोई सबू चौंदा है उहो पूना पैक्ट बाद हिंदुआं विच आ चुका है उसनू सादे लाके संदच आ यात्रा करन देओ अते आपने आप देख लए किस तरह बामा आड के स्वावित किता जान दा है इसलए मेरी बेंती है कि उनू आपने चेलियानू हिंदुईजम नू छट देण दी सिख्या देण तों दूर रहना चाहिदा है डाक्टर अंबेटकर उननू आपने हकां वास्ते लड़न अते ठहरन ले बेंती करे पगवान दास दस स्पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर्थ पन्ना एक्सोपच वन्जा आरिया समाजी दिवान चांद प्रिंसपल वल्लों रोतक कांफरेंस आरिया समाज विशेश तोरते लहोर जलंदर डवीजन विच बहुत नाटक खेड रहा सी प्रिंसपल दिवान चांद ने दब्बियां कुछलियां जमातां दी कांफरेंस जो रोतक विच मीती 15 नवंबर 1915 होई ने डाक्टर अंबेटकर दे हिंदुईजम दे त्यागन दे फैसले लई उस दी अलोच नगीती प्रिंसपल दिवान चांद आरिया समात जी सी नहीं तां एहे नहीं सी हो साकदा इसे समय दुरान कांगरस अते दूसरियां हिंदु संस्थावा अच्छूता नूँ वंडण अते खेरू-खेरू करन लई सक्त मेनत नाल कोशिशां काररियां सां दस स्पोक अंबेडकर वॉल्यूम फोर्थ पन्ना एकसो चिपन्जां डाक्टर अंबेडकर्स चैलेंज टू कॉंग्रेस डाक्टर अंबेडकर दा कॉंग्रेस नू चैलेंज हरीजना दा मसला इलेक्षन वज्जों दबियां कुछलियां जातां सिखिजम्च शामल हों दे स्वाल नू विचारण साड़े अपने पत्तर प्रेरकवलो नासिक नवंबर अठाई उनिसो पैंती वोट देन दे हक दे हेठा नू आउंदियां हिंदू जाती दी बड़ी गंती नमे सविदान अदील असल ताकत नू महफूस कर लेगी प्रन्तु एह हिंदू समाज सुदार दे वरुद्ध हन ओहो पुरी तरह मजूदा रिती रवाजा नू बदलन दे ना इच्छु कहोंगे मेरा इतराज हमेशा उना दे खिलाफ खास तौरते है अते समाज सुदार कांदे वरुद्ध नहीं कांगरस दे नुमाएं दे बराबर चोन जित्टन दे योग नहीं होंगे जाँ ओहो एलान कार दे हन की जे चुने गए अच्छूत पन दे खात में लेई ओहो कानून बनाओगे नासिक दे अगाँ वदू हिंदूआ द्वारा चुने होए वफद अधे डाक्टर अंबेटकर दर्मियान मीटिंग मीती अक्टूबर 26.1935 होई नासिक दे अगाँ वदू हिंदू होण एक इंटर्व्यू दे अलान दे सार नू जारी कार चुके सन वफद कैंदा है हिंदूआ दी जात दे पांज अगाँ वदूआ दे मुखी मिस्टर आर जी परदान द्वारा कीते गए रले में वाले बयान ने डाक्टर अंबेटकर दे नवास थां ते नुवंबर 10.1959 उडी किती अते इंटर्व्यू तिन कंटे बाद खतम हुई प्रेम परे प्रातरी अते खुले सुबा आदी सी The Times of India dated 3.1955 हवाला सफा 170, Source Material Volume 1 Progressive Views एन शुरू विच डाक्टर अंबेटकर मुरे नासिक दे अगां वदू हिंदू नागरिकां दोवारा एक कान्फरंस दी पदानगी शंक्रचारिया शिरी डाक्टर कुर्ता कोटी दोवारा कीती गए आस कीते होए हेट लिखे मते रखे गए पहला लोकां दे मंदरां बारे स्वाल तीरत यात्रा करन दिया थामा अते सिरे दा विवादत होन कारकिया दे बाहर लेके रेदे तुरंत अमल दी प्राप्ती हर प्रशन दे ना सबंदत लोक राय बारेक तबदिली लिया उनली हर संबव कोशिच करनी चाहिए दी दूज़ा उपरले स्वाल नो एक पासे राख देया सतकार करन ली पब्लिक दी राय बारे सिरे दी तब्दिली लिया उन्तों बगैर लगातार अते बगैर डारतों पिछे हटना दो में तरा निजी अते सांजे परचार द्वारा उसारू कम अते अच्छूता ली दूजे राहां विच बचाओ कर दिया रेन दी अजादी अते सांजीया थामा विच अचूतपन खतम कर दिया गैर अचूत हिन्दूआ ली स्थानिक थामा विच पक्के अधिकार खुँआ स्कूलां तरम शलामा अते होटलां अते दुजे सारे मसलिया नाल सबंदत हिंदु समाज विच्चों अच्छूदपन दूर करन लई आम कोशिशां जरूर होनियां चाही दियां मिस्टर आर्जी परदान अते डेपटनिस्टा ने डाक्टर अंबेटकर लई डूंगा स्थकार अते प्यार जाहर किता ते अलान किता कि ओहो डाक्टर अंबेटकर दी योला दे पाशंतों बाहर उठरेंगा मश्कलां दे हल लई उना दा सहयोग अते सला लेंड दे इच्छुक सन मिस्टर परदान ने केहा कि ओहो सारे डाक्टर अंबेटकर दे तरम बदली करन तों मन फेर लेंड दे इच्छुक हन Mr. Pradhan ने शंक्राचारिया दा, Dr. Ambedkar ली दूंगा प्यार पहुंचाया The Times of India dated 3 November 1925, page 170, source material volume 1 Remove Basis of Smriti Religion तरम दी बुनियाद Smriti खतम करो, Dr. Ambedkar Source material volume 1, सफा नंबर 118 इंटर्व्यू दे चाल देयाँ, जेडी तेन केंटे बाद खतम होई, Dr. Ambedkar ने के हाँ कुजवी होवे, तरम दा अदार गूड ग्यान अध्यात्मक विद्या जो तार्मक असूलना उपर नितिगत विद्या परबंद अते समाजिक अमल लोकां दे एक हिस्से द्वारा तरम दे उस तक्त असूलनू जरूर विचारया जाना चाहिदा है चाहे हिंदुईजम पूरे सूरे ब्रह्मा दी विचारत अदारत है जिवे मनु समरिती विच अलानिया ना बराबरी दे सदानता वज्जों अमल समुच्चे तौरते हिंदू कम्यूनिटीच पाया जानदा है कुछ लोग सोच्दे हन की तरम समाज ले जरूरी नहीं है मैं कविचार नो मुठी विच बांध कारके नहीं राख साकता मैं सोच्दा हां तरम दी नी समाज दे अमल अते जन्दिगी ले जरूरी होगे हिंदू समाजिक परबंद मनु सिम्रती विच दर्साएगे तरमदियां जड़ां दे उपर रहिंदा है जेही हालच मैं नहीं सोचदा जिनाचर सिम्रती दे तरमदी मुझूद्धा बुनियाद दे हुंदियां हिंदू समाज विच ना बराबरी नो हटाउना संभव है ते एदी थां विच एक चंगा लिओना है जेही चंगी बुनियाद उपर दुबारा उसारी करन दे योग हुंदियां किद्धा वी मैं हिंदू समाज तो नराश हां आरहे सविदान विच अचूता दी दशादा हवाला दंदेयां डाक्टरमबेट करने के हा की अचूत पन दे खात में अते समाज सुदार दा कार्ज नमे सविदान अदीन विदान सबामा दी मदद तों बगैर अग्य नहीं वदेगा राक्टरमबेट करने एलान किता निजी तोर ते मैं आपना तरम बदली करन दा मान बना चुका हां मैं तुहान नू आज दसन दी योग नहीं हां दूसरा केड़ा तरम मैं मन्जूर करांगा प्रन्तु मैं तरम दी बदली दुआरा किसे निजी लाब नू प्रापत करन ले नहीं तो लेया हुया एहे एक निजी प्रेशन नहीं है अते मैं चाउंदा हां आपने नाज सारी अच्छूत कम्यूनिटी लाजावां सब मौक्यां दे कम्यूनिटी दी बहुगेंटी मैं एहे नहीं चाउंदा कि कोई किसे एक तरम नू अपनौन जा दूसरे तरम पांत अते तीसरे होर अपनाओं दुआरा फाट जाना मेरी कम्यूनिटी दे मुफादा दे विचार दे नुक्ते निगा तो एहे जरूरी है कि एहे इकठे होन अते एक ताकतवर अते जिंदा दिल कम्यूनिटी विच जजब हो जाना एहे मेरा इरादा है इस लहर नो सारे देश पिछ तरम बदली दी लहर बनागा जेकर मेरी कम्यूनिटी मेरे पिछे नहीं हो दी फिर मैं इकला अपना तरम बदली करांगा लग पग एहे चार जा पांज साल दा समा लएगी अते एहे अर्सा जो तुसी कर सकते हो जुरूर करन लई लवोगे अपड़ा फैसला ले जान तो पहला असी बिना शक विचार करांगे तो हड़ी सफलता ले केडिया कोशिशा नाल जुटाइना जान मैं मानदा हां तो हड़ी सामने बहुत वड़ा कार्ज है प्रन्तु जे कर एहे एक बहुत लंबे अर्से बाद पूर्या किता जा सकन वाला काम है असी जेहे लंबे समेली उड़ी करनों त्यार नहीं है सोर्स मटीरियल वॉल्यूम वान न्यू सेक्ट नमा तार्मिक पांथ डाक्टर कुर्ता कोटी द्वारा कीती कई बेंती दा हवाला दन देयां एक नमे सरसले बारे ओधी उपज अते इसनू अच्छूता विच खुले सोट देयां दूजिया नाल सांजे ब्राबर पैर पोट देयां अते सनमान बारे डाक्टर नम बेट करने केहा मैं एक नमा तार्मिक पांथ चलाओं दी जिम्मेबारी आपने उपर नहीं लेंदा ना मैं अपनी कम्मिनुटी नू एदे विच शामल होन लें सिख्या देवांगा डाक्टर कुर्ता कोटी नू नमा तार्मिक पांथ शुरू करन देव जेकर उहो अजेहा चौन देहन अते इसनू सचूता टचिबल्स विच फैलन देव फिर असी एदे ते सोचांगे मैं आज नहीं कैसाकदा अचूत एदा की सोचनगे जेकर इहे स्थापित किता जानदा है इस प्रती के सहाधता के गिंटी दी ताकत अते अचूत कम्मिनुटी नू उपर चुकन लई उना दे परचार अते रांग टांग ते निर्बर करेगा असी विचारांगे कि एदे चे शामल होना जा अजे नहीं जेहा की असी सोचांगे जांकि से दूसरे तार्मिक पांथ पिच शामल होना है प्रतु अजेहा एक तार्मिक पांथ एक जन्दा तरं होना चाहिदा है बुद्धिजम नू परवान करन दियां साधे रा विच पुथे कुछ मुश्कला हां मैं सोच दा हां कि अच्छूत कम्यूनिटी किसे ताकतवर कम्यूनिटी विच पूरी तरह जजब होनी चाहिदी है आरिया समाज विच एह ना शामल होन दा फैसला का चुकी है असी सिखिजम चे शामल होन दे स्वाल दी विचार करांगे हवाला दे टाइम्ज अफ इंडिया डेटेड ती नुवंबर 1910 टी डॉक्टर बी एस ए डब्ली एन स्पीचेज वॉल्यूम स्थारां पार्ट वान पेज दो सो ठती हरीजन सेवक संग वाल अच्छूतां दे रविये बारे हवाला दुन दे डॉक्टर अंबेटकर ने अलान किता अच्छूत पन नू खतम करन दे मसले नू अग्गे वदोना हरीजन सेवक संग कांगरस दे विंग दी पसांद नहीं है वो संग सिर्फ कांगरस दा एक पार है डॉक्टर अंबेटकर ने पाशन जारी रख देया कि हा लोगतंतर पारत दे योग नहीं है अते हर्मन प्यारी सरकार उसलई तोखा नहीं करेगी पारत एक डिक्टेटर चौंदा है एक कमाल पाशा जा एक मुसॉलनी वर्गा मेरी इच्छा सी के मिस्टर गांधी डारेक्टर दी हैसियत प्रापत कार लएगा पर मैं निराश होया हां मेरी शिकायत नहीं है कि मिस्टर गांधी के डिक्टेटर है प्रंतू एहे उहो नहीं है कमाल पाशा लेई मैं बड़ी तो बड़ी इज़ित महसूस करदा हां एहे उहो है जो तर्कीनु एक ताकतवर कौम विच बदल चुका है जेकर उत्थे कोई लोग हान जिनादियां तार्मिक पावनावा अते अमल्च दखल अंदाजी करना अतियंत खतरनाख है ओहो मुसल्मान हान प्रंतु कमाल पाशा एनू सफलता नाल कर चुका है कमाल पाशा दी मोहर वाले के लीडर तो बगैर पारत लेई कोई मुक्ती नहीं होएगी प्रंतु हालाता विच ऐसे समाथ जी कते तार्मिक मामले आली अजेहा कमाल पाशा वरगय के डारेक्टर प्रापत करना असंभव है अदे हुन्तों मैं पारत देप विखलेई नराश होया हां डाक्टर अंबेटकर हवाला ओही सफा 139 सोर्स मटीरियल वॉल्यूम वन यंगर जनरेशन जवान पीडी जवान पीडी अथे अच्छूता दे रुख टंग दा हवाला दंदियां केहा जान्दा है कि डाक्टर अंबेटकर नों एलान करना पया मैं जवान पीडी दे रवये तों आसमंद नहीं हां जिस दा पैलों ही जादा चुका मौज मेला लाब देयां ना ही असूलना ते अदर्श वाददा दिकार रख रहे हां अते ना ही अदर्श असूलना अते रानाडे तलक जां गोखले वर्गियां कारवईयां वाले इंसान परदान करन दे योग नजरों दियां एहे भी मैंनू निराश्ता नाल पारदंदा है सार विच अच्छूत कम्यूनिटी विच पैदा होन कारण मैं देख दा हां एहे मेरा पहला फर्ज एदी दिल चस्पी लई जोर देना थे पारत नू मेरा स्मुच्चे तौर थे दूसरा है मैं ताकतवर तारमिक पावना मानुसार अपने तरम दी तार ना रख दा हां प्रन्तु मैं हिंदुईजम विच विश्वाश नहीं राख दा ते मैं मकारी नू नफरत करदा हां मैं इस करके हिंदुवाज नू छट देन दा फैसला कर चुका हां प्रन्तु मैं अजेहा करन ले तुरंत तुलेया होया नहीं हां क्योंकि मैं अपनी कम्यूनिटी नू अपने नाल ले जाना चौन दा हां। अच्छूत फॉज अज प्रेड कर दी नहीं चाले रही एहें देख रही है। ते एक योग मौके दी उडी कर रही है। तद तक छूहे जान वालेयानों तुहाड़े द्वारा वाईयां गईयां लीहां ते आपनियां कोशिशां कर दे जाना चाहिदा है। सोर्स मेटीरियल वॉल्यूम वान पेज नंबर उन्ताल। अच्छूतां दी मुक्ती दे दुश्मना दे एजेंट। डाक्टर अंबेटकर जी ने देश दे दूसरे हिस्सेयां दी दबियां कुछनियां जातां दे लीडरा नाल तरम बदली दा स्वाल नहीं विचारया सी। शायद ओहु महसूस कर दे सान की अजेहा करना जरूरी नहीं सी। मुख कारण एहे सी के उथे नामवर लीडर नहीं सान। उथे कुझ स्थानिक लीडर सान जो अच्छूतना दरम्यान कुझ जातां दी प्रतिनदता कार दे सान। सिरफ एक आदमी जो सदे कारते राजतों बाहर जानेयां जान्दा सी एक खास मशूर लीडर अते मदरास दी कानून बनाण वाली सबा दी प्रेजिडेंसी दा मेंबर सी। उसदा ना राव बहादर M.C. राजा सी इस सबंधी उसदे विचार चंगे जाने पुशाने सान बदनाम पूना एक्ट चौवी नौ उनिसो बत्ती ते दसखत करन वालेयां विच्चों राव बहादर राजा इक सी। राव बहादर राजा ने कानून बनाण वारी सबा विच्च फिरकू अवार्ड पूना पैक्ट बारे बोल दियां स्तंबर उनिसो बत्ती विच्च के हाँ मैं मानलिया है कि जात हिंदूआं दी नजर दे दिरिष्टी कौन विच इक बदला है असी दबियां कुछलियां जातां आप महसूस करते हां कि सचे हिंदू हो ये जिवें कोई वी जात पाती हिंदू हो सकता है अते असी महसूस करते हां कि हिंदूआ दी जमीर इखलाक दी हद तक जगाई जा चुकी है कि साधी मुक्ती हिंदू समाज दी दे आरिया समाज ते अंदर तों तप दिली बारे लहर विच पई है ना कि अपने आपनों उना तों वक्ष का दिया दज स्पोक अंबेटकर वॉल्लिम फोर्थ पन्ना एक्सो च्याली एक्सो संताली राव भादर एमसी राजा मदरास राव भादर राजा गांदी दी अते कांगरस दी इस वड़ेयाई नाल ही समापती नहीं करता प्रंतू अचूट्धा दुआरा हिंदूआ दे रिति रवाजां दी अनुकूलता दे होर तरिक्के अते वड़ी तसली अते खुशी नाल अचूट्धा दुआरा गोध लैंड नू जहर काता है उसने वड़ी तसली नाल एलान किता जित्थे कित्थे उत्थे मंदर नहीं हन अते सारी पूजा नू अनगौलियां किता उत्थे नमे तार्मक जीवन नू मुड सुर्जीत करन दा रुजान है लोग इशनान कर दे, साफ कपडे पहन दे, तार्मक पगती दे, चिन लौँ दे, एहे सुद्रे होए हिंदुईजम दा असर है हिंदुईजम साड़ा तरम है, आते एहे साड़े ले पवित्तर है एहे साड़ा फज है कि एनू खराब होन तो बच्चाईए ते इसनू साफ करिए असी नहीं चौँदे, हिंदुईजम दे के एरे तो निखड दूर हो जाईए असी अच्छी मानता चौँदे हां, एक असल दी मानता कि असी हिंदुईजम दी जात नाल बराबर दे आदुई है साड़ा उदेश अच्छूद पाण नू हटोना अते हिंदु समाज दा प्रशन रहत अनिखड मां आंग बढ़ना है पन्ना 118 किसे भी गुलाम दुआरा अपने मालक अते नसल नू कदे वड़्डा इनाम नहीं दिता जा सकता पन्ना 119 राव बहादर M.C. राजा एक्थे ही खतम नहीं कारता ओहो दखणी राजा विच्छ लेक्चर देन लई यात्रा ते तरम बदली विरुद परचार वास्ते गया उसने डाक्टर अंबेटकर नू इत्थों तक चैलेंज कीता कि जे उस विच हिम्मत है ता दखण नू आवे उसने गांधी जी नाल एक इंटर्विउ पाली अते डाक्टर अंबेटकर दी तरम बदली दी लेहर दे विरुद परचार करन लेई एकलाकी अते पदार्थिक मदद वास्ते बेंदी कीती गांधी जी ने उत्तर देता जद दखण तों पार्टियां पे जियां जा साकती हैं उत्थे दखण नू उत्तर उपर निर्बर हों दी लोड नहीं दखण पास तार्मक गीतना दा प्यंत खजाना है पजन पार्टियां दा प्रदेश तों अपने आप लामबंद करना साबतों असान चीज होनी चाहिए है दस पोक अंबेटकर वॉल्यूम फोर पन्ना एक्सो उनन्जा तो आज जैसी एही किताब पन्ना नंबर चुरंजा तक ही पढ़ांगे तानवाद जी वाहिगुर्ण जी का खाल्सा वाहिगुर्ण जी की फतेख